इसलाम अलेकुम इस विडिटोरियन में मैं आपको बताऊंगा कि माइक्रोफ एक्सल में हम डिफ्रेंट डिचिट्स को या डिफ्रेंट रुप्रेंट रुकूम को कैसे जम्मा करते हैं या कैसे समप करते हैं आप एक्सल की शीट ओपन करें ओपन करने के बाद जैसे मैंने कुछ रुकमें लिखी हुई है ऐसे ही आप कोई भी रुकम जम्मा कर सकते हैं जो किसी भी सेल में लिखे होगा यह जगा पर जम्मा कर सकते हैं फर्स्ट आफ आप मैं बताऊंगा कि अपने इस कॉलम में यानके बी कॉलम में जो आपको बस रुकमें लिखी गई है उनको अगर जमा करना है तो आप कैसे करोगे भावन क्लिक आप सभी को सेट करोगे सेट करने के बाद आप आटो सम पर क्लिक करते होगे तो यह सम अप हो जाएंगी और राइट इसी तर आप इनको भी सम अप कर सकते हैं यह देखिए यह समप होगी अब मैं बताओंगा कि अगर आप इन सब को और इन सब को जो कलम बी में और कलम सी में हैं एक जमा पर समप करना हो तो कैसे करोगे उससे पहले मैं आपको दोनों के समप को एक जमा पर सम किरके दिखाता हूँ इस इकल टो बी नाइन प्लस सी नाइन तो यह आंसर क्या रहा है 10744 अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जी जो अंसर है यह पाइपन फार्मूला यानिके एक जगह पे एक सेल में कैसे आएगा आप इस इकल टो लिखाओगे उसके बाद फार्मूला जुज करोगे सम इंटू अब आप फर्स्ट कॉलम यानिके फर्स्ट जो आप रकम लिखी हूए अपने उसका अड्रेस जोगे फर्स्ट रकम उसमें लिखी है इसके बाद आप कॉलन लगाओगे कॉलन लगाने के बाद आप लास्ट रकम का अड्रेस दोगे जो सेम कॉलम में है जो के बी एट है इसके बाद आप कॉलन लगाओगे और जो आपको दूसरा कॉलम है उसकी अड्रेस दोगे उन्हीं सेल्स के अड्रेस दोगे जो आप समप करना जाते हो इसके पाद आप ब्रेक्ट स्मॉल ब्रेक्ट प्लोज करोगे और इंटर कर दोगे यह आपको बसे जो आंसर आया है वो आया है तैन थाज़न सब्नेंट फट्योफोर यहनिका सेम आंसर आ चुका है इसी तरह आप कोई भी रकम किसी भी सेल से एक जगा पे समप कर सकते हो ओप सो यू इंजोई दिस वीडियो प्लीज सब्सेक्रेट मेट चैनल फर में फीच वीडियो थैंक यू सुम्च पर वाचिंग अला फेज कर दो कर दो कर दो कर दो